मित्रो सादर जैशी करश्टना सब्सक्राइब करे एश्टो गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को अविश्च दबावे जिससे हमारे अगले आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले मित्रो आज हम आपको बताने जाने हैं वार्षिक राशी भल वर्ष 2018 के नुसार मित्रो वर्ष 2018 आपके लिए केशा है क्या लाव है इस वर्ष में आपको क्या हानी है अपनी जन्म राशी के नुसार जाने मित्रो मित्रो मेश राशी से आरंब करते हैं मेश राशी वालों के लिए साल 2018 जदा ही रोमांटिक रहने वाला है शुक्र ग्रह की शुब छायां इस छेतर में आपको तरोताजा रखेगी परन्तु अगस्त माह थोड़ा मध्यम आपका गुजरेगा व्यापार हो या जाब दोनों में सफलता मिलने के पूरे आसार है अच्छा होगा कि आप समय की किमत को समझें क्योंकि यह साल आपके लिए सोभाग के दायक है और सावधानी की बहुत आवशकता है सूरी का प्रभाव परहेज में आपको सहयोग देगा फिर भी खान पान का पूरा ख्याल रखे अन्यता स्वास्त आपका साथ नहीं देगा आपका शुब अंक है 6,8,9,10 इन अंकों के अनुशार यदि आपको इकारी करेंगे तो आपको सफलता अवश्य ही मिलेगी आपके लिए शुब वार आपके लिए है शुब वार आपके लिए है शुक्रवार गुरुवार एवं सनिवार वार के अनुशार भी कोई कारी आप करेंगे तो आपको सफलता अवश्य ही प्राप्त होगी अगली राशी व्रशब व्रशब राशी वालों के लिए यह है कि प्रेम की परिवासा आपकी राशी देती है लेना नहीं है देना ही है इसलिए आपको अपने परिवार से प्रेम की चाह कम ही रखें कोशिश करें कि आप उन्हें भरपूर प्रेम दे तो साल आपका अच्छा वेतित होगा और पार्टनर्शिप से उतना लाब नहीं मिलेगा जितना आप उनसे अपेक्षा रखते हैं आपको यह प्रामर्श दिया जाता ही कि आप क्रोध में कोई निर्णई नहीं ले अनिता आपको कोई बड़ा नुकसान हो सकता है और पूरानी बिमारी आपको परेशान कर सकती है इस वरसे पर आपकी अच्छी आदिते बात आपकी बगड़ने नहीं देंगी संब्भ हो तो आप प्राणायाम अवश्य करें आँक संबंदी बिमारी आपकी चिंता को बढ़ा सकती है आपके लिए शुब अंक है एक तीन पाँच साथ एवं नौ इन अंकों के अनुसार यदि आपको इकारी करते हैं तो आपको सफलता अवश्य ही मिलेगी आपके लिए शुब रंग यह है गुलाबी क्रीम सफेद हरा और नीला और शुब वार आपके लिए है शुक्र वार तो वार के अनुसार भी यदि आपको इकारी करेंगे तो आपके लिए बड़ा ही शुब रहेगा अगली राशी मिथुन, मिथुन राशी वालों के लिए जनवरी से सितंबर तक का समय प्रेम पूरुन कारियों में बढ़ चरकर हिस्सा लेने में आपको गुजरेगा और इसके बाद व्याबसाइक व्यस्तता थोड़ा आपको प्रभावित कर सकती है जीवन साथी अपनी समझधारी से स्थिती को संभाल लेंगे आप भी अच्छी तरह से जानते हैं कि मेहनत और इमानदारी से किया गया काम निश्चिती अच्छे फल देता है यह बात इस साल गुरू एवा मंगल की वजह से आप पर पूरी तरह से लागू होगी और मानसिक रोग आपके स्वास्थ पर प्रतीकूल प्रभाव डाल सकते हैं व्यर्थ के तनाओं से आप दूर रहें और खुश रहने का प्रयास करें आपके लिए शुब नमबर है तीन और पांच इन्हीं अंकों के नुसारे यदि आपको इकारी करते हैं तो आपको सफलता अवश्य ही मिलेगी आपके लिए शुब रंग है पीला हलका नीला एवं सफेद शुब वार आपके लिए है गुरवार एवं बूदवार अगली राशी करक करक राशी वालो के लिए दामपत्ती जीवन ज्यादा भावग बना कर रखेगा परिवारिक जिम्मेदारी के अपेक्षा आपके दामपत्ती जीवन में बाधार डाल सकती है कितना भी हो आप भावनात्मक कारिय कम ही करें और जितना भी ज़्यादा और कितने भी जल्दी आमदानी की स्कीम या परपोजल आपके सामने आए आप उन पर ध्यान नहीं दें क्योंकि इस वर्ष उन सभी से आपको नुक्षान होने की पूरी संभावनाएं है और गुरु की दरश्टी पेट संबंदी रोग में कुछ राहत देगी किन्तु फिर भी जीब के स्वाद पर आप संयम बनाए रखें वेसे नवंबर माह के लवा पूरा साल आपका सामान नहीं व्यतीत होगा आपका शुब अंक है दो पाँच साथ एवं नौ इन्हीं अंकों के अनुसार यदि आपको इकारी करते हैं तो आपको सफलता अवश्य ही मिलेगी अगली राशी सिम्व राशी वालों के लिए मार्च एवं अक्टूबर का महिना दामपती जीवन में तनाव लेकर के आएगा इसके अलबा आपका पूरा साल हसी खुशी से व्यतीत होगा और शेयर मार्केट में आपको नुक्सान होने की सम्भावनाए हैं सावधानी बनाई रखें पार्टनर से कहा सुनी आपकी हो सकती है बहतर होगा कि आप अपने काम पर ही ध्यान दें उसी से अधिक आपको कारी करें और जहां तक हो संभव हो दूसरों के विवाद में हस्तक शेप भी नहीं करें यानि बेवजह का कोई खत्रा आप मौल नहीं लें आपके लिए शुब अंक हैं एक तीन चार एवं नू इन अंकों के नुसार यदि आपको इकारी करेंगे तो आपको शुब फल ही प्रतीत होंगे शुब फल दायक रहेगा और आपके लिए शुब रंग है लाल पीला एवं गुल्डन आपके लिए शुब वार है मंगलवार एवं बूदवार इन वारों के नुसार भी कोई कारी करते हैं तो आपको लाब अवश्य ही मिलेगा अगली राशी कन्या कन्या वालों के लिए आपका शांत एवं हस्मुक सुभाव आपकी दामपती जीवन को मज़ेदार बनाने में कोई कमी नहीं रखेगा और अपरिचित लोगों पर आप इस वरस जल्दी ही विश्वास नहीं करें अन्यता आपके साथ धोका हो सकता है और भूलकर भी किसी को करज नहीं दे और नहीं किसी की यारंटी लें क्योंकि मंगल गरह आपको परिशानी में डाल सकते हैं अतह पूरी सावधानी बनाए रखें और साल भर में दो तिन माह के अंतराल में थकावट आप महसूस कर सकेंगे पर वेसे कुल मिलाकर स्वास थापका ठीक ही रहेगा यदि आप किसी डाक्टर द्वारा बताई गई धवादी ले रहे हैं तो लेते रहें उसमें आप कोई लापरवाही नहीं बरते और आपके लिए शुब अंक हैं तीन छे साथ एवं आठ इन अंकों के नुशार यदि आपको इकारी करते हैं तो आपको सपलता अवश्य ही मिलेग आपके लिए शुब कलर है सफेद हलका नीला एवं गुलाबी शुब वार आपके लिए बूधवार है अगली राशी तुला तुला राशी वालों के लिए पूरा साल काफी उतार चड़ा उभरा रहेगा एवं दामपत्ति जीवन आप में उमंग उत्साह बनाए रखेगा बुध एवं गुरु की दृष्टी नए लोगों से दूरी बनाए रखने के संकेत दे रही है जो आपके लिए बड़ा ही उचित रहेगा और जाब में अगस्त माह तक प्रमोशन हो जाएगा यदि आप व्यापार कर रहे हैं तो भरपूर लाब की संभावनाएं आपकी ब प्रमी ला सकता है शेस समय आपका सामान रहेगा शुब अंक आपके लिए है एक दो एवं साथ इन अंकों के नफसार कोई कारे आप करते हैं तो आपको सफलता अवश्य ही मिलेगे शुब रंग आपके लिए है सफेद हलका निला गुलावी और पीला शुब बार आपके ल वरिष्चिक राशिवालों के लिए काम और वासना का दुस्परभाव साल के प्रारंब के दो महिने रहेगा सेश पूरा वरस अच्छा व्यतित होगा यानि आपकी दामपत्य जीवन संतोष जनक रहेगा और एक्सपोर्ट इंपोर्ट के काम में आपको लाब मिलेगा पु आपको हो सकती है इसलिए सावधानी बनाए रखें वैसे कोई चिंता की बात नहीं है और आपका शुब अंक है तीन पांच नौ इन्हीं अंकों के नसार कोई कारे करते हैं तो आपको लाब अवश्य ही मिलेगा शुब रंग आपके लिए है लाल पीला एवं गोल्डन और शुब वार आपके लिए बूदवार एवं गुर वार अगली राशी धनू धनू राशी वालों के लिए प्रेम का उनुमाद धिरे धिरे वर्दी की और अग्रसर होता रहेगा सितंबर माह में कोई अपरिचित का भी आपके करीब आ सकता है सावधानी बनाए रखें अन्य नया निवेश आप कर सकते हैं पुरा साल आपके लिए उत्तम हैं और एकसरसाइज नियमित्रूप से करते रहें थोड़ी सी भी ला परवाही आपका स्वास्त बिगाड़ सकते हैं अधिक शकर वा नमक का प्रयोग नहीं करें आपके लिए शुब अंक है पांच छे एवं शुब रंग आपके लिए हैं हलका हरा मल्टी कलर और पीला शुब वार आपके लिए बूदवार एवं शुक्रवार अगली राशी मकर मकर राशी वालों के लिए शुक्र का प्रभाव अक्टूबर माहों को थोड़ा उदासिन करेगा इसके अतिरिक्त पूरे साल आपका दामपति जीवन खुश नमा रहेगा धन संबंदी कारे में आपको लाब होगा पुराना निवेश भरकूर लाब दे करके जाएगा ओवर ट्रेंडिंग या ओवर कमिट्मेंट आपको संकट में डाल सकते हैं इसलिए सोच समझ करके कमिट्मेंट करें या कोई निर्ण लें और दांत से जुड़ी परिशनिया आपको परिशान कर सकती है इसलिए किसी अच्छे ड़क्त से परामर्स लें और आपके लिए शुब अंक हैं 6,8 एवं 9 इन अंकों के नुसार कोई कारे यदि आप करते हैं तो आपको लाब अवशी ही मिलेगा शुब रंग आपके लिए सफेद लाल एवं नीला शुब वार आपके लिए मंगलवार एवं शनिवार अगली राशी कुम्भ कुम्भ राशी वालों के लिए दांपत्ती जीवन में गहरा आपसी जुडाव आपके पूरे साल को रोमान्चित बनाए रखेगा और जीवन सांती से भरपूर प्यार ए यदि आपका काम सरंगार या शो बिजनेस का है तो आप इस साल बड़े ही लाब में रहेंगे और अनावश्य काम को कल पर नहीं टाले ने था पेंडिंग काम आपकी मानसिक और सारेरिक स्थितिकोत कस्टमाई बना सकते हैं आपके लिए शुब अंक हैं दो तीन पांच शुक्रवार अगली राशी मीन मीन राशी वालों के लिए रोमांस आपके कमजोरी रहेगी जिवन साती का पूरा ख्याल लखे थोड़ी सी भी असावधानी आपका पूरा साल खराब कर सकती हैं विपरित लिंग वाले व्यक्तियों के प्रति आपका जुकाव इस वर्ष अ नुक्सान पहुंचा सकती हैं वेसे यदि आप मेनुफेक्चरिंग के कारे में हैं तो धन में आपकी वर्द्धी होगी और ब्लट प्रेसर डाइबिटीज संबंदी विमारी थोड़ा आपको परिसान कर सकती है पेर में मोच या घाव की संभावनाएं आपको बन रही हैं स को सफलता के प्रबली हो गहें और शुब रंग आपके लिए पीला गुलावी क्रीम एवं सफेद और शुब वार आपके लिए हैं गुरुवार एवं रविवार तो मित्रो यह थी बारा हराशियों के अनुशार वर्षिक फल की जानकरी जिए आपको हमारी यह जानकरी पस तो जय स्रीक्रशना फिर मिलेंगे